नमस्क्राइसान भाईयो, मंडी भाव इंदोर, यूटीब चनर पर आपका बहुत बहुत स्वागते, मैं गोपाल सेंग चोहान, आत दिनांक, 16 अप्रेल 2024 हमें इंदोर, 14 मंडी में किसान भाईयो, सबसे पहले इस साल हम देख रहे हैं, साइज लसुन की छोटे री गई है, बारिक रह गई है इसके दो कारण तो यह से है, पता ही हमको, एक कारण तो यह है कि इस बार थोड़ा सा मोसम के साथ कम मिला, और दुसरी चीज, खेत में भी थोड़ी जान, यह के सकते खेत में थोड़ी ताकत होने चीए, जब ही लसुन की साइज बनेगी पर जो तीसरा सबसे बड़ा कारण है, अब वो आप आगे देखिए और समझेगा किसान बायों आप देख रहे हैं, मंडी में लसुन 15,000 भी बिकरी है, 20,000 भी बिकरी है, तो मात्र 5,000 से 7,000 भी लसुन बिकरी है उसका सबसे बड़ा कारण है लसुन की सही तरीके से बुवाई होना तो आज आए हम TK Agro Private Limited पे जो की भाईया है हमारे साथ भाईया सबसे बड़ा कारण क्या है इस टेक्नोलोजी का, यह जर्मन टेक्नोलोजी है इसका कारण भाईया बताएंगे कि इससे बुवाई अच्छी कैसे होती है देखे लसन बुवाई का जो प्रिंसिवल मेथड है वो है उसकी दूरी सही और नर्धारित दूरी पे अगर आप लसन को बहते है तो वो एक्सपोर्ट क्वालिटी की बनती है जैसे चार इंच भाई चार इंच के गाले में अगर आपने लसन बुवी बीच से बीच की दूरी भी चार इंच हुई और क्यारी से क्यारी की दूरी भी चार इंच हुई इसे बरोबर परफेक्टली पड़ती है जबी लसुन की साइज अच्छी बनती है तो किसान भाईयो आज आये हम TK Agro Private Limited पे जो की इंदोर में है हमारा जो इंडस्ट्री एरिया सावेर रोड पे आप यहाँ पर आ सकते हैं विसे नंबर में आपको इस्क्रीम पर दे रखे हैं आप अभी कॉल कीजिए और देखिए मसीन केसी है क्या टेक्नोलोजी मसीन में है चलिए आज किसान भाईयो आवोघ्व की बात कर लें सबसे पहले तो आप मानिए मात्र 9000 से 929 कटों के लगबक के आवा किसान भाईयो आज इंदोर चोईतरा मन्डी में हमें देखने को मिलीए किसकते हैं आवक के किसान भयों लगबक कल नज से भी 5.000 कट्टों के लगबक के आवक इंदोर मंडी में कम देखने को मिलिये फिर भी बात कल ले हम किसान भयों आज के हम बजार की तो बजार में जादा कोई तेजी नहीं देखने को मिली जाथ बिल्कुल थोड़ी बहुत आवक के कम होने का दबाव वाला जो बजार है वही हमें आद देखने को मिला है बतलब आवक के कम है तो थोड़ा वह तो उच्छाल आम बात है क्योंकि आप माने ना जहां 15,000 की तो केपिसिटी है पर आज 8-9,000 ही है वेशे तो इंदोर मंड़ी म की बात कर लें तो ठीक ठाक थोड़ी बहुत तेजी देखने को मिलीए को जादा तेजी नहीं है तो चलिए देखने आज के लसुन के भाव क्वालेटी के साथ यहां देखिए लसुन की क्वालेटी जो किया 13,900 रुपे क्विंटल भी किए 149 रुपे किलो के सबसेब का माल है पर के सकते इसमें आपको दातर क्वालेटी का माल नजर आएगा देखिए आप क्वालेटी 13,900 रुपे क्विंटल भी किया आज आप देख सकते है क्वालेटी यहां देखिए लसुन की क्वालेटी जो किया 6,800 रुपे क्विंटल भी किये 68,800 रुपे क्विंटल देखे साइज की बाद कर ले तो इसमें लड़ू और पूरी साइज का माल है बारिक साइज जो रहती है वही वाली कॉलेटी देखने को मिल रिसमें देखिया च्छे हजार आठ सो रुपे क्विंटल विका है आज यहां देखिये लसम की कॉलेटी जो किया 13,08 रुपे क्विंटल विकी है देखिया आप साइज की बात कर ले तो लड़ू है और मीडियम भी है वैसे फूल साइज का माल है वह थोड़ा सा कम इसमें देखने को मिल रहा है वाकि थोड़ा सा लड़ू मीडियम साइज का माल हाई गा देखिया तेरह जार अच्छी रुपे कुंडल विकी है आज आप देख सकते है कॉलेटी यहां देखिए लसम की क्विकी जो किया 4,900 रुपे कंडल विकी देखिये बिलकूल पहुचा माल है देखिय है कही सा कही भी इसमें आपको कली नजर आईगी ही नहीं देख फिर भी अच्छा विका है चार हजार नो सो रुपे कुंडल देखिया आप कलिया विखर रही है हलका माल है काला पढ़ने लग गया हर तरह की समस्या इसमें आपको मिल जाएगी यहां देखिये लशन की क्युलेटी जो किया साथ हजार पांसो रुपे कुंडल भी किये पिचुतर सो रुपे कुंडल देखिया अब साइज की बात करें इसमें लगबग माल मीडियम लड्डू साइज का आपको नजर आएगा देखिया देखिया वाकि माल सूखा है साथ हजार पांसो रुपे कुंडल भी का है आज